तो हाई बच्चा पायटी एंड अगेन मोस्ट वेलकम है आप सभी लोगों का हमारे इस लेक्चर में तो आज लोगों शुरू करने वाले किसकी बात बात होने वाली है कंट्रोल सेंटर आप दे सैल मतला नूकलियस की बात होने वाली है लो आपके सामने पेश है वही है नूक लेकिन ये क्यों important part है नूकलियस नूकलियस क्या है ये तो मैंने बताया लेकिन नूकलियस important part क्यों है इसकी चर्चा हम लोग थोड़ी सी करने वाले है जितने भी life process हो रहे होते हैं किसी भी cell के अंदर उन सारे process को आपस में तालमेल बनाए रखना मतलब सारे process को coordinate manner में चला ना उनको regulate करना ये किसका काम है ये काम है नूकलियस का इसके अलावा जब कभी भी कोई cell एक cell से दो मतलब अपने बच्चे पैदा करेगी मतलब अपने आपको divide करेगी अपने जैसे नयों को बनाएगी तो वो process कहलाता है cell division और इस cell division में भी cell अपना major role play करती है तो ये हो ग इंदास है अगर cell division ना हो अगर नूकलियस मुना करते कि हम नहीं करेंगा cell division भाई तुम क्या कर लोगे तो जरा ये बताओ क्या कभी भी किसी organism की growth हो पाएगी या वो unicellular organism जो एक ही एक ही एक ही cell का बना हो तो भाई ता आप क्या वो divide कर पाएगा क्या ना तो भी या बहु हम देखें तो यह जो nucleus होता है nucleus के अंदर कुछ structure पाई ज़ाते इक दम जाल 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 उसको बोलते है क्या chromatin fibers का बोलते है यह जीन्स है क्या है जीन्स जीन्स कोई क्या किते है फैक्टर कहा जाता है और एक तरह का वह हरीडिट्री मेट्रियल होता है क्या होता है हरीडिट्री मेट्रियल हरीडिट्री मेट्रियल का मतलब क्या होता है मतलब वह मेट्रियल जो माता पिता से करेक्टर्स आपके अंदर लेकर आता है वो मैटर रही है वो मेटरियल क्या खिलाता है हैरेडिट्रियल मेटरियल या हैरेडिटी मेटरियल कुछ भी आप उसको नाम दे सकते हो अपनी भाशा में जो आपको अच्छा लगी देख लो भाई रोबर्ट भूरे ने रोबर्ट ब्राउन प्राउन सबस्कार पहले इसको आसे वह सबसे बाहर की तरफ कि जब मेंब्रेन कि चल रहे हो वहीं कैसी अगल का तो मेंगे नियूकृ और इंटर होता है से अंदर से अंदर कुछ बड़ा सा सामने या उसको कहते हैं Montgomery si वह जाल टेलाई स्ट्रेट्टर कुछ द Кडरे में या आपस याप यिव हुआ धा dawakya ये सारे सकते हो신ा है लेकिन आप देखा कि वहाई इसके अंदर भी कुछ स्टक्चर मुझेश के इन्दर साइट नियुक्लियो प्लास क्या होता है वाई नूप्लास जो नूपलास नूप्लास क्रोमेटिन करके देखो भाई बात कर लें किसकी न्यूक्लियस की तो ये छोटा स्फेरिकल मास होता है जो जनरली तो सेंटर में होता लेकिन एक मेचियोर प्लांट सेल में दमाच इसको साइड में कर दिया था क्योंकि अभी हम आपको पिछले ही लेक्षर में ये बात बता किया थे कि एक मेच्योर प्लांट सेल का जो 90% पार्ट होता है वो कौन अकुपाई कर लेता था वो कुपाई कर लेता हो था वह साइड में धकिया धिर बात तो आप ये कह सकते हो जो पाहर होती है जैसे की हम सेंटर बना दें बाई देखो एक सेल्हें यह बात ये दो एस रगारे एक निय सेंट्रिक कि और वो जो सेंटर से बाहर की तृफ होगा वो सदल के सकते स्थाोड न्यू Substance सेंट्रिक नहीं यह गयाया च Donald लेकिन जन्रली न्युक्लियस कहां पर होता है थीक है तो इतनी बात आपको स्थिखे करके आचुके हैं अगर न्यूक्लियो प्लास्म में देखा जाए तो कुछ त्रेट लाएं स्टॉक्चर्स होते हैं जिनको कहा जाता था क्रूमेटिन फाइबर और यह भी अभी बात है ज या nucleus का shape हर जहाँ सेम होता है अगर हाँ तो comment में बताईए और ना तो भी बताईए अगर आपका answer ना है तो आपको मुझे कुछ examples भी देने पड़ेंगे कि किसमे nucleus का shape अलग अलग होता है अगर ना जवाब है आपका तो अगर हाँ है तो comment में हा लिखके आप निकल सकते हो भा जाते हैं कि जैसे कि आप ये structure देख रहे थे इसका तो इसमें देख रहो ये fiber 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 फैले पड़े पड़े इसे लेकिन जब cell division चल रहा होता है तो अगर आप ये nucleus को बना लो तो nucleus के अंदर ये cell muscle जो fiber sources होते हैं ये这是 form में महूद आ जाते हैं किषौ में आ जाते हैं इस form में आ जाते हैं मेरी काथ समझ नहीं समझ रहा है देख लव एक definite structure बनके आ जा तो सामने कब नई कब रूरिंग स्ईिवीजल लेकिन जब सेटीविजन नहीं हो रहा होता है तब किस तहरा से होता है तब यह जु शुक्षर आं झाल बना लेकल लेते हैं । तो खरूप सोम की चप्षा भी अभी हम लोग करेंगे तो नवी कह रहा है चो जाते हैं नाम कर रोडिजन की तरहते हैं तिक हो जाते हैं और हो जाते और होने के बाद युसित बाद नज्या मतलब होता है बВыड़ी तो कुछ analis इसको बाद में दिया गया क्योंकि पहले तो नजर ही नहीं आते थे जब इसकी स्टेनिंग करी आते तो नजर में आता है कि यहाँ चाह यह भी स्ट्रक्चर मुझूद है ठीक है जब बड़े हो जाओके तो लैबरेटरी में देखने को मैं रहा है ठीक है आपका वालूम है ऐ आपने नॉक्लीες के ओपर देखा कि नॉकलियर मेंबरेन ती लेकिन कुछ ऐसी सेल्स थी जिनके ऊपर न्यूकलियर मेंबरेन मौझूद नहीं भूती है मतलब अगर आप ये cell बना रहे हो अगर आपने ये cell बनाई ये मान लो क्या थी ये एक cell है और cell के अंदर normally क्या होना चाहिए था ये nucleos होना चाहिए था और nucleos के अंदर ये chromatin fiber होना चाहिए था चीजह को पुराना और तो प्र्एंअ जिनका नगयीज पुराने वोपस नहीं है ऐसे पर उलिए फेलावा तो बाती अभी यह अच्छे से होने वाली है तो लृंट वरी आप अपको मालूम है कि यह जो नूकलिलर मेट्रेल होगा यह क्या हो जाएगा यह साइटोपलाजम में फ्रीली फैला होगा और किसी प्रोकारियोटिक सल्का अगर आपसे एक्जामपल पूछा जाए तो मुग पे खींच के मारेंगा क्या बैक्टिरिया तो कोई भी बैक्टिरिया की इसामपल आप दे सकते टीक स्थिना और मतलब होता है क्या true मतलब क्या होता है true तुइस पाए पाए जारहे होगी पाए जारहा वहाँ प्र घार और चितने अभी दूनिया में और्गनिस है बैक्टिरिया को revolve तो दो जिसने भी और है अलिए चनिया में हैं वो सब कैसे हैं यूखेयो ठीक है कैसे हैं यूखेयोट्र को इसमें कोई भी आपको परिशानी नहीं होनी चाहिए ठीक है आई रूब आपको विवास समझ में आई होंगी आजा वहीया यो उलस तो ये वhem अन्दर पए जाना तक रिया गैंशनृ आपको बता दें लगबाग में कम से कम थो लंसा हो सकता है से ज्यादा गसकाता है यसे ज्यारइब होना चाहिए कुछ होती हैं जिनके पास झाल कि वह सकते हैं प्रत Nucleolus होना चाहिए लेकिन कुछ से ऐसी होती जिनके पस क्या होता है एक Nucleus के अंदर एक से जादा भी Nucleolus हो जाते हैं लेकिन यह जो नंबर होता है Nucleolus का इसे को Nucleolus भी कह सकते हो जब धेड़ सारे हो जाएंगे ठीक है तो इनका नंबर जो होता है यह हर Nucleus में फिक्स होता है ऐसा नहीं है कि हमारी एक सेल मानलो कि यहां इसकिन की सेल आपने ली इसकिन के नीचे की सेल ली उसमें से एक Nucleolus था और कहीं ब्रेन की से ले लिए उसमें पांच Nucleus निकल आएंगे क्या एक नुक्लियस में एक ही नुक्लियस अगर है तो मेरे हर्चरी में वही होने वाला ठीक है ऐसा कुछ नहीं होने वाला ठीक है और आपको मालूम था कि Nucleolus का का क्या था नुक्लियस फैक्टरी थी किसकी राइबोसोम की है ना यह किसकी फैक्टरी थी यह फैक्टरी थी राइबोसोम की और राइबोसोम क्या करता था राइबोसोम बनाते थे प्रोटीन की से मदद करते थे तो आप सीधा सीधा यह भी तो कह सकते हो कि नुक्लियस किसको synthesize करवाने मदद करता है प्रोटीन को synthesize करवाने में मदद करता लेकिन कैसे क्योंकि वह बनवाता है ribosome और फर्दर ribosome बनाता है प्रोटीन तो इंडिरेक्टली आप यह कहते हो कि nucleus की मदद से क्या बनती है protein बनती है मतलब अगर nucleus नहीं है तो भाईया protein synthesis की बाद भी आप नहीं कर सकते clear बाद अब देखो मुझे हमने बात लिए nucleus की तो कुछ ऐसे भी cells होती है जहां पर एक nucleus होता है और कुछ ऐसी cell भी क्या हो सकती है सवाल आप से है क्या कोई ऐसी cell भी हो सकती है जहां पर एक से ज़्यादा nucleus पायज है अगर हां तो आप comment में ज़रूर बताइए कि कुछ example उसके बज़े एक दो दीजिए और अगर न तो आप न कहके निकल सकते हो ठीक है तो अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ ऐसी cells भी है जहां पर एक से ज़र नुक्लियस पायज आते हैं तो अगर आपका आंसर यस है तो प्लेस कमेंट सेक्शन में मेंशन करना मत भूलिए गा और अगर आपका आंसर ना है तो चुप-चाब आप ना लिखके कमेंट सक्षन से निकल सकते हैं ठीक है लाइक शियर करना मत भूलिएंगा ठीक है और आप मुझे मेरे टेरिगलाम चैनल पर भी फॉलो कर सकते हो वहाँ पर जो भी लेटर्स अबडेट होती वह आपको महीं पर मिल जाती है ठीक है चैनल का नाम है टी एसस नाइंट एंड टे होते हैं यह कुछ इस थरा के नजर आने लगते हैं ठीक है अब को मालूम होगा कि नंबर ऑफ क्रोमसूम जो हता है हर स्पेशी में फिक्स होता है ऐसा नहीं होता है कि आपके अंदर 46 हमारे इंदर 46 इंसान कोई भी होगा उसमें 46 होंगे अगर 46 से कम हो यह 46 से जादा हुआ तो disorder लेकिने को मिल जाएगा मतलब आप normal भी फिर आप abnormal हो जाओगे clear बाद तो किसी भी species में किसी भी प्रजाती में कोई animal हो कोई insect हो कोई arthropod कुछ भी हो कुछ भी कोई molestan हो even कोई bird हो कोई fishes कोई reptile कोई bird कोई mammal कुछ भी हो सब में chromosome का number fix होता है मतलब हर species का अलग अलग होता है जैसे हम लोगों में 46 है ऐसे ascaris होता है नेमे टोड़ इसको बोलते हो आप round warm बोलते हो तो उन में क्या होता है उन में से दो होते हैं एक cell में दो ही chromosome होते हैं हमारे में एक cell में 46 हैं और आपकी भी एक cell में किते होंगे 46 होंगे अब अगर 46 बोलो तो अच्छा जो तो 46 बोलो आपकी मरजी तो आप यह भी कह सकते हो कि 23 पेर होंगे तो fix है तो मतलब fix है घटेगा बढ़ेगा तो अब normality देखने को मिलेंगी clear बाद जैसे ascaris में कितने होते होते हैं गार्डेन पी मतर में मतर में से भी जादा हो जाते हैं कितने होते हैं एक हजार से भी जादा होते हैं तो यह उनका character है और बाग की जिसका जो character था वो मैंने आपके सामने पेश कर दिया कि किसमे कितने कितने क्रूम पाए जाते हैं ठीक है इनका नंबर हर species में अलग अलग होता है ऐसा नहीं कि हमारे पास 46 होंगे कोई गधा मिल जाए कोई सबसे कहें तुमारे पास 46 होंगे कैसे नहीं तुम चला रहे हो कि उसको तुमने पैदा करा कि उसको तुमने बनाया कि आप उसमें कुछ नहीं कह सकते ठीक है अब वह उनके जीन ही यह बात को बताते हैं कि उनकी शकल सूरत कैसी है लिए बात तो यह सब डिपेंड करता है और उनके जीन के ऊपर ठीक है लेकिन कभी भी आप यह मत समझेंगा कि अगर किसी दो इस्पेशिस को आपको क्रोमसोम बराबर मिल जाए तो इसा नहीं होता है जीन की लोकेशन अलग अलग होती है उसकी देशा होता है वह बात अभी हम लोग आगे आके आपको क्लियर कर र यह बात है हम लोग पहले कर चुके त altri मेटरी मटरी Cup अब यह कैसे होता है होता कुछ ऐसे है कि जो फीमेल होती है और उनके पास नहीं होते हैं के अंधे अंधे पास अंदे नहीं होते हैं छीन उनके बौडिके अंदरी ओवरी में होती हूं ओवरी से फैलोपियन ट्यूब में आते हैं अब यह क्या है इसकी चर्चा हम लोग आगे चैप्टर में करेंगे जब रिप्रडॉक्शन की बात करेंगे ठीक है तो फीमेल से एक जो आता है उसके पास हाफ क्रोमोसुम होते हैं किते आते हैं हाफ नमबर क्रोमोसुम 46 है तो 23 क्रोमोसुम कॉल लाएगा एक लेकर आएगा इसपर्म भी लेकर आएगा फादर से क्या जाता है तो मेरे से इसपर्म जाएगा तो हाफ क्रोमोसुम यह लेकर आएगा तो हाफ और हाफ जब आपस में मिलेंगे आकर तो यह क्या बनाने हैं कि एक पूरी इस सैल में जो 46 होने चाहिए तो यह full cromôs हों जाता होसे चक्रुमसोम जाते हैं जो आधे क्रुमसोम जो फादर dei क्रुमसोम मदरrek आप जो बनोगे वह कहां से बनोगे आदे क्रोमोसोम पापा से और अपनी विरासत में लिए थे आपको मिलें ठीक है अब क्रोमोसोम हमने कहा था यह क्रोमोसोम फाइबर के बने वे और यह हरीटरी यूनिट होती है इसको अमलोग जीन भी कह सकते हैं इसके अंदर क्या होती जीन पाए जाते हैं ठीक है क्रोमोसोम जीन नहीं है क्रोमोसोम पे जीन होते हैं क्या होते हैं क्रोमोसोम एक स्ट्रक्चर है डियने चाथ डियने सब लिपट लिपट के लिपट लिपट के कुछ प्रोटीन के स्ट्रक्चर के ऊपर उसने यह बना लिया क्रोमोसोम क्या बन मेंदार होते हैं हमारे characters को regulate करने के लिए ठीक है तो hereditary unit जो होती है वो gene होती है और gene किसके ओपर पाए जाते हैं यह chromosome के ऊपर locate होते हैं और gene जो होता है वो कहे का chemical substance होता है complex उससे मिलके बने तो इसको नाम जिया करते हैं कि वहलब gene का number किता है chromosome का number किता है इससे कभी define नहीं होता कि किसी species का characteristic क्या होगा clear बात depend करेगा इस बात पर कि location क्या है gene की random location होती है अलग अलग location होती है जैसे कि आप देखो कि loins है इसके लावब टाइगर से इसके लावब skats होती है तीनों के पास जो chromosome होते वह 38 ही chromosome होते और 38 chromosome तो आप कहोगे क्यार सब को तो फिर एक जैसा हो जाना चाहिए था है ना लेकिन सब एक जैसे नहीं होते वजा यह है कि भाईया इन में जो chromosome पे जो मौझूद जीन थे जो hereditary unit थी वो क्या थी वो अलग अलग place पे locate थी लेकिन अभी अगर हम आपको बताते हैं कि जीन की exact definition क्या होती है तो आप यह कह सकते हो कि DNA का वो छोटा सा छोटा टुकड़ा जो किसी character को control करने के लिए जिम्मेदार हो वही कहलाते हैं क्या जीन और जो जीन टर्म है इसी को पहले factor कहा जाता था मेंडल के जमाने में लेकिन जब johnson आया तो इन्होंने इसको नाम दे दिया क्या जीन तो यह बात हो गई किसकी यह बात हो गई न्यूटलेस और उसके